देखें दोहजार उन्निस में भारत्रिय जनता पर्टिय और शिवसेना साथ हमें चुनाव लड़ी बनाव ये प्रधान मंत्री जी के नित्रुत्व में हमें पूर्ण भहुमत मिला बीजेपी को 106 सीटे शिवसेना को 56,56 सीटे और कई अन्य लोग हमारे साथ है 170 तक हमारी मेजोरिटी जा रही थी बाननिय प्रधान मंत्री जी ने चुनाव के दर्मियान भारतिय जनता पर्टी के मुख्य मंत्री का नाम भी ऐलान किया था सबको मंजूर भी था किन्तु चुनाव के बाद शिवसेना के नेताओं ने ये निर्णय किया कि हिंदुरुदे समराठ शिवसेना प्रमूख बाड़ा साहिब ठाकरेजी ने जिन विचारों का जीवन भर विरोध किया जीवन भर जिनसे लड़ाई की और जिनके बारे में वो कहते थे कि अगर इनके साथ जाना पड़ा तो मेरी दुकान बन कर दूंगा ऐसे लोगों के साथ एलायंस किया और उसके बाद भाई साल हमने एक सरकार देखी जिसमें न कोई तत्वत है न कोई विचार था न कोई गती थी न कोई प्रगती थी जो सरकार चालू इंफ्रस्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स को बन कर रही थी जो सरकार लगातार भ्रष्टा चार के आरोपों से लिप्त थी जिस सरकार के दो मंत्री मनी लॉंडरिंग में जेल में गए दाउद के साथ रिष्टे इसका आरोप मंत्री पर लगा बावजूद उसके जेल में जाने के बार भी उनको मंत्री मंडल से हटाया ने गया तो एक प्रकार से पतभरष्ट ऐसी सरकार भारतिय जन्ता पार्टी ने जिसको लगातार विरोथ किया ऐसी सरकार शिवसेना के मानने उद्धो जी के नित्रुतु में कॉंग्रेस न्सेपी की सरकार चली और इस सरकार के चलते शिवसेना के विदायकों में बड़ा रोश था उनको लगता था वापिस वोट मांगने जाना है और आज तक जो बाते कही उसके विरोध में काम हो रहा है साथ ही में उनकी कॉंस्टिटुएंसी में उनके खिलाफ जो हारा उसको पैसा मिलता था फंड्स मिलते थे और यह सारी चीजों से बड़ा अंद्रेस था और उसके चलते श्री एकनाज शिंदे जी के नित्रुतु में शिवसेना के विदायकों ने एक ही मांग की कि कॉंग्रेस एंसीप के साथ हम नहीं रह सकते और यह गड़बंदन तोड़ा जा किन्तु उनकी मांग मंजूर नहीं हुई माननिय उद्धो जी ने हिंदूत्व छोड़ दिया विचारों को छोड़ दिया और अपने विदायकों से जाधा कॉंग्रेस और एंसीपी की बात दिल को लगा कर रखी और उन्हें ही महत्वदिया इसके चलते इन विदायकों ने अपनी आवाज बुलन की मैं इसको बगावत नहीं कहुँगा ये आवाज बुलन की और आवाज बुलन करके फिर विदायकों ने ये कहा कि आप बहार निकलीए ने तो हम इनके साथ नहीं रहेंगे और ऐसे समय जब सरकार के पास बहुमत नहीं रहा और मुख्यमंत्री जी ने इस्तिफ़ा दिया तो हम ये लगातार पिछले ढाई साल में कहते थे कि अंतर विरोध से भरी हुई सरकार है ऐसी सरकार है चलती नहीं है और ये सरकार जब गिरेगी तो एक अल्टरनेट गवर्मेंट हम देंगे हम महाराष्ट पर चुनाव नहीं ला देंगे इसलिए एकनाच शिंदे जी के साथ शिवसेना जो है शिवसेना के नेता के रूप में आज उन्होंने मुख्यमंत्री पद के लिए अपना क्लेम माननी राज्यपाल जी को दिया भारतिय जनता पार्टी के हमारे गुट ने उनको पूरा समर्थन दिया हमारे 106 और उसके साथ साथ उनके साथ और हमारे साथ जो इंडिपेंडेंट्स और छोटी पार्टिया है इन सभी के समर्थन का पत्र आज हमने सौपा है और गवर्नर साहाब ने श्री एकनात शिंदे जी को साड़े साथ बजे शपत के लिए नियोता दिया है आज केवल एक ही शपत होगी श्री एकनात शिंदे जी की और फिर हम लोग सारी कारवाई करके उसका एक्सपांशन करेंगे के समय शिवसेना के जो विधायक उनके साथ है इंडिपेंडन से हमारे 106 विधायक है इन में से जो जेश्ट बरिष्ट लोग है जो हमारी पार्टी तय करेगी या उनकी पार्टी तय करेगी ऐसे लोगों को मौका दिया जाएगा और मंत्री मंदल का एक्सपांशन किया जाएगा मैं इस सरकार को पूरे तरीके से सहयोग करूंगा मैं सरकार के बहार रहूंगा और इस सरकार को सफल बनाने हितू जो जो चीज करना आवश्यक है ऐसी सारी चीजे हम मिलकर करेंगे मेरा विश्वा से आदर्णिया प्रधान मंत्री मोदी जी ने जो विकास का एक नया परव शुरू किया है उस विकास के परव को धाई साल का जो ब्रेक लगा था वो ब्रेक निकलेगा और फिर से महाराष्ट की प्रगती की एक्स्प्रेस ये तेजी के साथ भागेगी और उसके लिए मैं श्री एकनाच चिंदे जी को बहुत बहुत पढ़ाईगा